Devji Rawat जी, क्या इसकी इन्वेस्टिगेशन के लिए आप तैयार हैं? और क्या आपने सुप्रीम कोर्ट की आंख के नीचे घोटाला किया है? क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के कहने पर यह ट्रस्ट बना है और उसी के आदेश के आधार पर काम हुआ है, तो ऐसे में तो आप जांच के दायरे में आ जाएंगे।
भाई साहब प्रणाम। आज जो लोग यह आरोप लगा रहे हैं उनका जो अस्तित्व है वो आरोपों से ही बना है। पहले आरोप लगाना फिर माफी मांगना, ऐसे लोगों की राजनीति रही है, सिर्फ आरोप लगाना। इनकी बातों में सत्य नहीं है। इन्होंने कई बार स्वर्गस्थ अरुण जेटली पर आरोप लगाए, नितिन गडकरी जी पर आरोप लगाए, ऐसे आरोप लगाकर फिर माफी मांग लिया। तो इस प्रकार की राजनीति करने वाले लोग आज श्री राम जन्मभूमि ट्रस्ट के बारे में जो भ्रमणा फैला रहे हैं वो तथ्य के परे हैं। हम इसका विरोध करते हैं। हम आने वाले समय में यदि बना तो मानहानि का दावा भी करने वाले हैं कोर्ट में जाकर। यह जो विषय है, यह भगवान राम का मंदिर बनाने के अंदर ये रोड़े डालने का प्रयास यह वर्तमान ये आप पार्टी के लोग संजय सिंह जी और ये सब कर रहे हैं।
ठीक है,
तो इनकी जो बातों में तथ्य नहीं है, सत्य नहीं है। इन्हें कई बार इन लोगों ने इस प्रकार के प्रयास आज की राजनीति में किए हैं और उन्होंने माफी भी मांगी है। तो हमारा कहना है कि यह जो डील हुआ है वो पारदर्शक डील है। देखिए, कहीं भी पैसों का लेन देन नहीं हुआ, वो बैंक ऑनलाइन से हुआ है। देखिए, जो 2 करोड़ की जो जमीन का जो विषय है और वो आज से 9-10 साल पहले हुआ है, 2011 में हुआ है। और उसके बाद जो 9 नवंबर 1919 में जब सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट आया और जजमेंट में अयोध्या के बारे में जो अयोध्या के पक्ष में जजमेंट आया, भगवान राम के पक्ष में, तो पूरे विश्व से, पूरे देश से लोग अयोध्या का विकास के लिए, उसको सुंदर बनाने के लिए अनेक प्रकार के वहां काम में आने लगे। इसलिए जमीनों का भाव भी बहुत बड़े पैमाने पर बढ़ गया। राज्य सरकार ने भी अयोध्या का सुंदरीकरण करने के लिए, विकासीकरण करने के लिए अनेक प्रकार की वहां जमीन खरीदना प्रारंभ किया। तो इस प्रकार की माहौल में, और ये जो जमीन है वो रेलवे स्टेशन के एकदम बगल में है, प्राइम स्थान पर है।
ठीक है,
आने वाले समय में सुरक्षा की दृष्टि से और सुलभता की दृष्टि से ये लेना बहुत आवश्यकता था। यह सब मिलाकर यह सौदा हुआ है। इसमें एक पैसे का कहीं भी घोटाला नहीं हुआ है। और ये जो लोग जो आक्षेप कर रहे हैं उनका पहले से इसी प्रकार का प्रयास रहा है।
ठीक है,
Ram Mandir निर्माण के अंदर कोई ना कोई भ्रमणा फैलाना, रोड़े डालना।
ठीक है।